नमस्कार दोस्तों, हम shipway tutorials के बारे में बात कर रहे हैं। shipway को कैसे यूज़ करना है इस बारे में हमने पिछले दो वीडियो बना रखे हैं। साथ ही आज का वीडियो हम बनाने जा रहे हैं और कोशिश करेंगे इसमें जो भी मेन मेन चीज़ है इसको कवर करें। लास्ट वीडियो में कुछ टेक्निकल एरर आ गया था इनकी वेबसाइट पे या मेंटेनेंस थी, चल रहा था इनके पैनल पर, जिस वजह से हम वीडियो कंटिन्यू नहीं कर पाए थे। तो आज के वीडियो में हम ये सारी चीज़ें देखेंगे और जो जो मेन मेन टॉपिक्स हैं उनको कवर करके इसको यहाँ पर क्लोज करने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट वीडियो किसी और टॉपिक पर हमारा होगा। तो बिना देर किए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आ जाते हैं अपने shipway पैनल पर और यहाँ पर लॉगिन क्रेडेंशियल मेरा भरा हुआ पहले से ही है, इसको हमने लॉगिन कर लिया। लॉगिन करने के बाद हमारे मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, तो ओटीपी हमें डालेंगे तभी उसके बाद ही ये लॉगिन होगा, क्योंकि मैंने इसमें लॉगिन के लिए ओटीपी रिक्वायर्ड का ऑप्शन मैंने दे रखा है, जिस कारण से मुझे ओटीपी चाहिए होता है जब मैं लॉगिन करता हूँ तब। ओटीपी डाल दिया है और ये हमारा लॉगिन हो गया। लॉगिन हो गया, डैशबोर्ड पे हम आ गए हैं। यहाँ पर हम समझ रहे थे पिछली बार ये हमारा बिलिंग का ऑप्शन, और बिलिंग में हमने शिपिंग चार्जेस और वेट रिकॉन्सिलेशन के बारे में समझा था। इनवॉइसेस पर हम चर्चा करने वाले थे कि हमारा जो साइट है ये अंडर मेंटेनेंस चली गई और हम इसको नहीं देख पाए। तो यहीं से हम शुरू करते हैं। इनवॉइस पर हम क्लिक करते हैं। इनवॉइस पर जब आप जाएंगे तो यहाँ देखेंगे अभी नो डेटा अवेलेबल, और यहाँ पर हम ऑल कर देते हैं, फिल्टर लगा देंगे तो ये जितने भी इनवॉइसेस हैं यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे। आपने मंथ मंथ के हिसाब से ये फैब में देखिए दो इनवॉइस यहाँ पर हर मंथ में दो पंद्रह पंद्रह दिन के गैप पर दो इनवॉइस जनरेट होते हैं। इसमें जितने भी आपने shipment किए हैं इस महीने के अंतर्गत पंद्रह पंद्रह दिन के अंतर्गत, वो यहाँ पर डिटेल्स रहती है। ये आपके उस समय भी काम आता है जब आप जीएसटी फाइल करते हैं, क्योंकि आपने अगर जीएसटी यहाँ पर दे रखा है तो यहाँ से मान लीजिए मुझे फेब का भी मार्च में फाइल करना है तो यहाँ से हम डाउनलोड इनवॉइस करेंगे और इनवॉइस डाउनलोड होने के बाद यहाँ हम देखेंगे तो ये हमारा डिटेल्स आ गई और यहाँ पर जो जीएसटी अमाउंट है वो दे रखा होता है। ये इसका ऑफिस गुड़गांव में है, तो अगर मैं हरियाणा रहता हूँ तो ये हमारा सीजीएसटी एसजीएसटी में काउंट होगा और ये दोनों मुझे अमाउंट यहाँ पर डालने होंगे जब आप जीएसटी फाइल करेंगे, तो इसका आपको रिफंड या फिर कहें कि इसकी आपको छूट मिल जाएगी। तो इसलिए ज़रूरी होता है इसको हम यूज़ कर लेते हैं उसमें, और आपको भी आइडिया रहेगा कि आपने कितने अमाउंट का शिपिंग इस बार किया है। उसके बाद हम बिलिंग पे वॉलेट ट्रांजैक्शन पे आए। वॉलेट ट्रांजैक्शन का मतलब है आपके वॉलेट से कितना अमाउंट ट्रांजैक्शन हुआ है। तो ये हमने देखिए एक दो तीन चार पाँच shipment किए और पाँच shipment में हमारे चार्जेस यहाँ पर दे रखे हैं, इतने इतने ये ये चार्जेस हमारे इसमें से डिडक्ट हुए हैं। वो डिटेल्स यहाँ पर रहेंगी, आप चाहें तो यहाँ से भी इस चीज़ को कंफर्म कर सकते हैं।
सीओडी अगर आप यूज़ करते हैं तो सीओडी के बारे में आपको बता दूं, आप सीओडी अगर आप ऑर्डर बुक करेंगे तो इसमें इनकी लिमिट होती है कि इतने से इतने टाइम में आपको सीओडी का अमाउंट मिल जाएगा। और अभी इन्होंने एक नई चीज़ निकाली है इसमें सीओडी ऑर्डर वेरिफिकेशन। जब आपका सीओडी ऑर्डर होगा तो इसमें आपका देखिए यहाँ पर दे रखा है इन्होंने दो रुपये पर ऑर्डर, दो रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से इसमें चार्ज किया जाएगा आपका। Verify COD under confirmation within second, तो कुछ ही समय में आपका सीओडी ऑर्डर कंफर्मेशन हो जाएगा। Expedite order processing for a seamless customer experience, effectively reduce return. तो ये बता रहा है कि इसमें आपके आरटीओ चार्जेस कम हो जाएंगे, आरटीओ कम हो जाएगा, जिससे कि आपका जो आरटीओ चार्जेस है वो कम हो जाएगा। अगर आप सीओडी, देखिए मैं यहाँ पर कोई भी सीओडी ऑर्डर नहीं भेजता, मेरे सारे ऑर्डर प्रीपेड होते हैं, पहले अमाउंट आता है मेरे पास उसके बाद ही मैं भेजता हूँ, क्योंकि मेरा ऑर्डर अगर सीओडी में मान लीजिए कोई रिजेक्ट करता है तो उस कंडीशन में एक तो चार्जेस देने पड़ते हैं, दूसरा मेरा जो आइटम है वो कांच के जार में पैक रहता है तो वो रिटर्न के समय वो डैमेज होने का खतरा बढ़ जाता है, इसलिए मैं प्रीपेड पर ही बिजनेस करता हूँ, तो इसलिए ये मैं इसमें काम नहीं करता। तो शिपिंग रेट कार्ड की बात करें तो यहाँ पर आप रेट कार्ड में जाकर आप ये सारी डिटेल्स भी चेक कर सकते हैं कि आधा किलो पे कितना चार्जेस देता है, विद इन सिटी कितना लगता है, विद इन स्टेट कितना लगता है, metro to metro, rest of India, या ये आपका सीओडी चार्जेस में कितना एक्स्ट्रा रहता है, वो सारी डिटेल्स यहाँ पर है। आप चाहें तो इसको ये भी चेक कर सकते हैं। एनडीआर में जब आप जाएंगे तो एनडीआर में आपका एनडीआर में जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आपका टोटल वो ऑर्डर दिखाएंगे। एनडीआर होता है नॉन डिलीवरी रिपोर्ट, मतलब आपका कोई shipment लेकर कोरियर बॉय गया आपके बायर के पास और वहाँ पर उनका फ़ोन नंबर नहीं मिला या उनका एड्रेस नहीं मिला, बायर ने फ़ोन नहीं उठाया, किसी कारण से भी वो वहाँ पर नहीं दे पाया, तो वो एनडीआर रिपोर्ट में बन जाती है। उसमें फर्स्ट अटैम्प्ट हो जाता है, यहाँ पर अटैम्प्ट दिखाए जाते हैं, तो फर्स्ट अटैम्प्ट हो जाता है, अगर बायर रिफ्यूज़ कर देता है, रिजेक्ट कर देता है, तो फर्स्ट में ये रिफंड रिटर्न कर देते हैं, डैमेज की कंडीशन में रिटर्न कर देते हैं, बाकी केसेस में दो से तीन अटैम्प्ट किए जाते हैं, उसके बाद ही रिटर्न आता है। तो अगर एक्शन है यहाँ पर कुछ आपने एक्शन लेना है तो वो यहाँ पर दिखा देगा, आपको अपना एक्शन देना पड़ेगा। जैसे मेरा एक आरटीओ हुआ तो यहाँ पर आरटीओ दिखा रखा है उन्होंने, क्लिक किया तो मैंने यहाँ सारी डिटेल आ गई कि किस किस कस्टमर का हमारे पास रिटर्न हुआ है, तो ये डिटेल्स यहाँ पर आ गई। और आप यहाँ से सारा कुछ देख सकते हैं, कितने अटैम्प्ट हो गए हैं, आरटीओ क्या है, एक्शन, ये सारा चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। और ये रिटर्न है, रिटर्न ऑर्डर के बारे में यहाँ पर डिटेल्स रहेगी। रिफंड अगर कोई आया है तो रिफंड यहाँ पर आपको दिखाया जाएगा, वो सारी डिटेल्स यहाँ पर रहेंगी। ट्रैक का आपको पता ही है, ऑर्डर ऑर्डर में आपने जैसे ऑर्डर बुक करना सीख ही रखा है, तो ये सारी चीज़ें हैं, सब बहुत ज़्यादा कुछ आपका नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई चीज़ इसमें स्पेशली समझनी है तो वो आप मैसेज कर दीजिएगा, उस पर एक्स्ट्रा वीडियो मैं बना दूंगा सिर्फ उसी टॉपिक को लेकर, क्योंकि इस तरह से बता पाना बहुत थोड़ा सा आ, मुश्किल हो जाता है, क्योंकि एक तो इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो अपने हिसाब से आप करते हैं, क्योंकि मैं चूँकि प्रीपेड ऑर्डर भेजता हूँ तो मेरे पास सीओडी का कोई ज़्यादा मैंने यूज़ नहीं किया, ना मैं करूँगा। लेकिन अगर आपको ऐसा कुछ जानना है तो मुझे बताइएगा, तो मैं उसको आपका वीडियो बनाकर आपको दिखा ज़रूर दूँगा। हाँ, एक चीज़ और आपको बता देता हूँ मैं, जो मैं बहुत यूज़ करता हूँ और आप हो सकता है आप भी उसको यूज़ करते हो, नहीं करेंगे तो हो सकता है आगे ही उसमें फ्यूचर में आपको ज़रूरत पड़ जाए। मान लीजिए आपका कोई ऑर्डर है, कोई भी ऑर्डर ले लेते हैं, कोई ऑर्डर आपने है, मान लीजिए यही ऑर्डर है, ये हमने ऑर्डर बुक किया था तो इस ऑर्डर पर हम चले गए। अब आप चाहते हैं कि ये ऑर्डर हमने पहले भेज रखा है, दोबारा से हम इसी एड्रेस पर दूसरा ऑर्डर भेजना चाहते हैं, तो उस कंडीशन में क्या करना होगा, आपको या तो फिर सारी चीज़ें आप दोबारा से टाइप कीजिए, नहीं तो आपके पास एक क्लोन का ऑप्शन मिलता है। क्लोन के ऑप्शन के लिए आपने ऑर्डर खोला, जो एडिट की कंडीशन रहती है, जैसे मान लीजिए यहाँ से गए, कोई भी ऑर्डर होगा, ऑर्डर नंबर पर क्लिक कीजिए, ऑर्डर आईडी पर क्लिक किया और ये आपका पेज खुल गया। यहाँ कोने पर आपको सेटिंग का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहीं पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो एडिट ऑर्डर या फिर क्लोन ऑर्डर। तो अगर आप एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ से भी एडिट कर सकते हैं और यहाँ से भी एडिट कर सकते हैं। क्लोन करना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करेंगे तो सिंपली ऑर्डर आपका ये क्लोन हो जाएगा। यहाँ डिटेल डाल दीजिए, कोई प्रोडक्ट ऐड करना है वो ऐड कर दीजिए, कुछ यहाँ पर डायमेंशन चेंज करनी है वो कर दीजिए, यहाँ पर क्रिएट कर देंगे। क्रिएट करते ही आपका ये क्लोन ऑर्डर वहाँ पर ऐड हो जाएगा। ऑर्डर क्लोनिंग के इस ऑप्शन से आपको ये फ़ायदा हो जाएगा कि फिर आपको ये सारी डिटेल्स ऐड नहीं करनी पड़ेंगी, ना तो मैनुअली ऐड करनी पड़ेगी, ना ही कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा। सिंपली आप वहाँ से क्लोन करें, सारी डिटेल्स अपने आप फेच हो जाएगी। जो प्रोडक्ट ऐड करना है वो ऐड कर सकते हैं, डायमेंशन चेंज कर सकते हैं, इस तरह से ही आप सारी चीज़ें कर सकते हैं। हाँ, अगर आप मान लीजिए किसी भी कंडीशन में आपको कोई इशू है तो यहाँ पर इन्होंने नीड हेल्प में कॉन्टैक्ट अस का दे रखा है ऑप्शन। यहाँ पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सपोर्ट का कॉलम खुल जाएगा। यहाँ पर आप सबमिट अ टिकट कर सकते हैं या फिर यहाँ पर जो आपने सबमिट कर रखी है वो कर सकते हैं। सबमिट अ टिकट पर आप जाएंगे तो इस तरह से ये पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपकी जो प्रॉब्लम है, जो इशू है वो लिख सकते हैं। यहाँ पर सब्जेक्ट जो डालना है वो डाल दीजिए। मान लीजिए पिकअप नहीं हुआ तो पिकअप डाल दीजिए। मान लीजिए पिकअप पेंडिंग, पिकअप पेंडिंग डाल दिया। क्वेरी क्या है वो यहाँ पे क्वेरी पिकअप रिलेटेड है डाल दीजिए। सब क्वेरी क्या है, पिकअप डिलीट या पार्शियल पिकअप डिन, जो भी सिचुएशन आपके लिए फिट बैठती है उसको आप चूज़ कर लीजिए। कोरियर नेम, कौन से कोरियर से आप भेजें जिसका नहीं हुआ, डिलीवरी वाले, ए डब्ल्यू बी नंबर जो यहाँ पर है वो देख लीजिए, वो डाल दीजिए। ए डब्ल्यू बी नंबर क्या होता है, ऑर्डर में जाएंगे, इसको लीव करेंगे, ऑर्डर में जाएंगे तो यहाँ पर जब आप कोई भी ऑर्डर जब आप बुक करेंगे तो यहाँ पर ये ट्रैकिंग इन्फो में ये ऊपर ए डब्ल्यू बी नंबर जनरेट हो जाता है। इसको कॉपी कर करके यहाँ से आप यहाँ पर इसको पेस्ट कर सकते हैं। सर्विस टाइप चूज़ कर सकते हैं, Shipway लॉजिस्टिक है तो Shipway लॉजिस्टिक चूज़ कर दिया। यहाँ आप अपनी बात को डिटेल से लिख सकते हैं, वो सारी लिख दीजिए। यहाँ पर अटैचमेंट आपका जो स्क्रीनशॉट वगैरह ले लीजिए अपने पैनल का, वो यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद चौबीस अड़तालीस घंटे में आपको इसका रिप्लाई आ जाएगा। जो भी फीडबैक हो मेल आपके पास तुरंत आ जाएगी कि हाँ आपका सब टिकट एक सबमिट हुआ है और उनको रिसीव हो गया है, उसका रिप्लाई वो आपको जल्दी ही देने की कोशिश करेंगे। तो इस तरह से ये आप काम कर सकते हैं। और इसमें और बहुत ज़्यादा कुछ नहीं, प्रोफाइल में जाके आप प्रोफाइल चेंज कर सकते हैं, अपना एड्रेस अपडेट कर सकते हैं या अपना फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी कुछ भी अपडेट करना है वो कर सकते हैं, जीएसटी नंबर अपडेट कर सकते हैं, लोगो डाल सकते हैं कंपनी का। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर जाके कर सकते हैं। चैनल इंटीग्रेशन करना है, चैनल इंटीग्रेट यहाँ से कर सकते हैं। चैनल इंटीग्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपको कभी इस पर इसके बारे में कुछ काम करना हो तो मुझे बताइएगा, तो मैं यहाँ से एक वीडियो बनाऊंगा चैनल इंटीग्रेशन का। चैनल इंटीग्रेशन में क्या होता है कि जब आप अपना चैनल इंटीग्रेट कर देते हैं अपनी वेबसाइट से या किसी भी पोर्टल जहाँ से आप ऑर्डर आ रहे हैं आपको, तो फिर जैसे ही वहाँ पर ऑर्डर आएगा तो वो आपके Shipway के द्वारा ऑटोमेटिकली फेच कर लिया जाएगा, आपको अलग से मैनुअली टाइप करना नहीं पड़ेगा। बस उसमें आपको डायमेंशन या वेट वगैरह मेंशन करना पड़ेगा, कोई और प्रोडक्ट एक्स्ट्रा कोई मंगा रहे हैं तो वो आपको ऐड कर सकते हैं इसमें, बाकी इसमें और कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती। आज का वीडियो फिलहाल इतना ही, आज हम इसको क्लोज़ कर रहे हैं। आपका कोई क्वेश्चन होगा तो बताइएगा, उस पर अलग से वीडियो आ जाएगा या उस पर हम कमेंट में रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।